नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki और मैं हूं सौरभ शर्मा आपके साथ। Kahani Kursi Ki में आज हम बात शुरुआत करेंगे हमास और इजरायल के बीच जो जंग छिड़ी हुई है उसे लेकर भारत में सोनिया गांधी ने क्या लेख लेख लिखा है। आज देश के एक बड़े अखबार में कांग्रेस पार्टी की पूर्व अध्यक्षा सोनिया गांधी ने एक लंबा चौड़ा आर्टिकल लिखकर, एक ओपिनियन पीस लिखकर गाजा की बात की है, फिलिस्तीन की बात की है, हमास के आतंकी हमले की बात की है, बगैर उसे आतंकी हमला करार दिए। और भारत ने यूनाइटेड नेशंस में जो रेजोल्यूशन पर स्टैंड लिया, जिसमें भारत ने एब्सटेन किया, जिसमें बा, बात की जा रही थी कि जल्द से जल्द सीज फायर होना चाहिए गाजा में, उसे लेकर उन्होंने अपनी नाराजगी और निराशा जाहिर की है। तो जल्दी से आपको हम सोनिया गांधी ने आज इस जंग को लेकर क्या विचार अपने लिखे हैं वो बता देते हैं। इसमें सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि सोनिया गांधी को यह महत्वपूर्ण लगा कि इस मुद्दे पर उनको अपने विचार व्यक्त करने चाहिए। तो यह वो पूरा लेख है, मैं इसके आप इसकी जो अहम बातें हैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। वॉर अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, मानवता के खिलाफ युद्ध। सोनिया गांधी इजरायल ने जो युद्ध छेड़ रखा है हमास के खिलाफ, उसे मानवता के खिलाफ युद्ध बता रही हैं। उनका कहना है कि मानवता परीक्षण पर है, पूरी दुनिया को यह तय करना पड़ेगा कि हजारों लोगों की यूं ही जान जाती रहेगी और क्या पूरी दुनिया बस बैठी रहेगी। फिर वो लिखती हैं कि न्याय के बिना शांति नहीं हो सकती। यहां जब वो न्याय शब्द इस्तेमाल करती हैं तो केवल फिलिस्तीन की बात करती हैं। उनका कहना है कि फिलिस्तीन को उसका एक अलग राष्ट्र मिलना चाहिए, फिलिस्तीन के नागरिकों को, चाहे वो वेस्ट बैंक में रहते हो चाहे वो गाजा में रहते हो, उनका अपना एक संप्रभु देश मिलना चाहिए। इसी को आगे बढ़ाते वो कहती हैं कि टू नेशन थ्योरी पर दुनिया के जितने भी प्रभाव रखने वाले देश हैं वो फिलिस्तीन और इजरायल के बीच बात को आगे बढ़ाएं, अलग फिलिस्तीन राज्य बने, इजरायल भी साथ साथ हो और दोनों देश शांति से रहें। इसमें कुछ गलत नहीं है। और उन्होंने इसका जिक्र भी किया कि भारत ने एक बार फिर अपना यही रुख, यही रवैया जो है वो दर्शाया भी है। उन्होंने ये कहा है कि ये युद्ध जल्द से जल्द खत्म होना चाहिए, हर संभव इसके प्रयास होने चाहिए। लेकिन भारत ने यूएन में जो प्रस्ताव को लेकर बहिष्कार करने का फैसला किया, एब्सटेन करने का फैसला किया, इस पर उन्होंने अपनी निराशा जाहिर की है। उनका कहना है कि भारत को खोलकर फिलिस्तीनियों के साथ खड़ा होना चाहिए। उन्होंने अपने इस लेख की शुरुआत की 7 अक्टूबर को इजरायल पर हुए हमास के हमले से। पहली बार है शायद जब कांग्रेस पार्टी ने हमास शब्द का इस्तेमाल किया है, हमास का नाम लिया है। इससे पहले सीडब्ल्यूसी के रेजोल्यूशन में, उसके अलावा पार्टी के और तमाम बड़े नेताओं के बयानों में हमास का जिक्र नहीं था। लेकिन इस बयान में भी सोनिया गांधी ने हमास की बात तो की, लेकिन उसको आतंकी हमला करार नहीं दिया। और इसके बाद उनका जो पूरा लेख है वो इस इस विषय पर है कि कैसे गाजा में, खासकर गाजा में रहने वाले लोगों को एक ओपन एयर प्रिजन में रहना पड़ता है, एक जेल में उनको रहना पड़ता है, कैसे दशकों से उनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, कैसे उन्हीं की जमीन इसराइल ने हड़प ली है और कैसे इस युद्ध में उन्हीं के मासूम बच्चे मारे जा रहे हैं। अब सोनिया गांधी ने आज जो ये बातें लिखी हैं और भारत के रुख पर जो निराशा जाहिर की है, इस पर हम लोग बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान जुड़े हुए हैं, स्वागत करना चाहते हैं समीर चौगांवकर साहब का। समीर जी स्वागत है। विजय त्रिवेदी स्टूडियो में है, विजय जी स्वागत है आपका, और हर्षवर्धन त्रिपाठी जी। जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि पहले सोनिया जी को एक महत्वपूर्ण लगा ये मुद्दा कि इस पर उनको बोलना चाहिए, और मैंने शब्द तो नहीं देख पाया वर्ड काउंट कितना है, लंबा चौड़ा लेख है, लेकिन जो सोनिया जी लिख रही हैं, शुरुआत में उन्होंने हमास का जिक्र किया, आतंकी शब्द का इस्तेमाल उसमें नहीं किया कि ये हमला था, ये तो उन्होंने माना, लेकिन आतंकी हमला कहने से वो बच गई।
नहीं, मुझे लगता है कि अगर हम इस तरह से देखेंगे कि सोनिया गांधी ने जो लेख लिखा है उसको भाषा तो अच्छा खासा संतुलन है उसमें। कोशिश की गई है कि जो जो आरोप लगते रहे उसको उन्होंने क्लैरिफिकेशन सा भी दिया है कि हमने भी दूसरे दिन ही जो है वो उसको कंडेम किया, खारिज किया कांग्रेस ने। लेकिन जब पूरा लेख पढ़ते हैं तो समझ में वही बात आती है कि देखिए अब 2024 के चुनाव के लिहाज से सारी बात हो रही है। ये मानवता पर हमला जिस दिन हमास ने किया उस दिन मानवता पर हमला हुआ। इजराइल जो कर रहा है वो मानवता पर हमला है, इस पर डिबेट करनी पड़ेगी। ये दोनों फर्क है, क्योंकि अगर कोई आतंकवादी हमला होगा, कोई देश अपने जो बंधक हैं उन नागरिकों को छुड़ाने के लिए, जिन आतंकवादियों ने ऐसी कोई हरकत अंजाम दी उनको पकड़ने के लिए, उनको न्यूट्रलाइज करने के लिए, उनको सजा देने के लिए, अगर वो हमला करता है तो दोनों को आप आतंकवादी एक्ट एक जैसा नहीं कर सकते। कई लोग मैं देखता हूं कह रहे हैं कि पहले हमास का, हमास को उसकी निंदा कर दो, उसके बाद फिर इजराइल को कर दो। फिर तो दुनिया में कहीं भी, और मैं बार बार कहता हूं कि भारत जैसे देश के लिए सबसे बड़ा संकट है, क्योंकि हम चारों तरफ से आतंकवादी हरकतों से जूझ रहे हैं। हमारे भीतर और बाहर इस तरह की मुश्किलें आती हैं। हमने अभी देखा हमारे यहां केरल में एक बम धमाके हो गए। अब ठीक है, अब उसमें जिस तरह की खबरें आ रही हैं कुछ और समझ में आ रहा है, लेकिन इस तरह की घटनाएं हमारे यहां लगातार होती हैं। और हम जब आतंकवाद का कहते हैं कि हम आतंकवाद का बदला लेते हैं या उसका उस पर एक कार्रवाई करते हैं जो कोई भी संप्रभु राष्ट्र करता है, तो क्या कल को सोनिया गांधी जी इस तरह की प्रतिक्रिया देंगी किसी नेशनल इंटरनेशनल अखबार में लिखकर? और मुझे तो आश्चर्य हो रहा है कि क्या सचमुच ये जरूरत आन पड़ी थी कि सोनिया गांधी को देश के एक अंग्रेजी अखबार में उस पर लेख अपना लिखना पड़ा है।
पहला प्रश्न तो यही है, क्यों क्यों उनको ये, क्यों उनको लगा इस पर इस पर बोलना जरूरी है, और वो भी इस माध्यम से?
सबसे बड़ा यही प्रश्न है, क्योंकि उनको लग रहा है कि नहीं, मुझे मुझे लगता है कि उनको लग रहा है कि शायद उनके इलेक्टोरेट को अभी भी कंफ्यूजन है।
जिस मतदाता वर्ग को, जिसको हम कहते हैं ना कि लक्षित करके, टारगेट करके जो लिखा जा रहा है, पढ़ा जा रहा है या जो बोला जा रहा है, क्योंकि आप देखिए बहुत एग्रेसिव भाषा थी जब प्रियंका गांधी वाड्रा का भी वो पोस्ट आती है, बहुत एग्रेसिव तरीके से कांग्रेस इस पर बात कर रही है, इसमें किसी को जरा सा भी कोई कह ही नहीं सकता। और भारतीय तो जिसको उंगली में जरा सा लग जाए, खून आ जाए तो वो द्रवित हो उठता है, वो भला कैसे फिलिस्तीन में बच्चे मारे जा रहे हैं, बूढ़े मारे जा रहे हैं, कोई भी नागरिक मारा जा रहा है, उसके उस पर कोई ऐसी प्रतिक्रिया दे। लेकिन आतंकवादी हमला और उसके खिलाफ एक सेना का अपने संप्रभु राष्ट्र पर हुए हमले का जवाब, दोनों का फर्क करना पड़ेगा लोकतांत्रिक देशों को, आतंकवाद से जूझते देशों को तो निश्चित तौर पर।
देखिए, जो बात आपने की, विजय जी, मैं, मैं आपके पास आ रहा हूं तीस सेकंड में, जो बात लेकिन आपने कही कि सोनिया गांधी जी को क्यों इस विषय पर लेख लिखना पड़ा, उनके इलेक्टोरेट में कहीं कोई कंफ्यूजिंग मैसेज जा रहा है क्या? अगर आप इसके थर्ड लास्ट पैरा पर जाएंगे, अगर आपके फोन में आर्टिकल खुला हुआ है, मुझे लगता है आपने जो सवाल उठाया उसका जवाब सोनिया गांधी जी ने खुद ही दे दिया है। Contrary to some mischievous suggestions, the position of the Indian National Congress has been long-standing and principled. It is to support direct negotiations for a sovereign, independent, viable and secure state of Palestine coexisting in peace with Israel. वो खुद कह रही हैं कि कुछ शरारतपूर्ण सुझाव जो दिए जा रहे हैं या जो कोशिशें की जा रही हैं, उसके उन सब के बीच हम अपना स्टैंड क्लियर कर दें एक बार फिर।
इसी लेख में उसी की अगली लाइन है, This is also the stand taken by the Ministry of External Affairs on 12 October 2023. अगर भारत सरकार का यही रुख है तो कांग्रेस पार्टी को विपक्षी पार्टी होने के नाते रेजोल्यूशन करना चाहिए था, आना चाहिए था। सोनिया गांधी आज लेख लिखती और यहां से लिखती कि thank you prime minister Narendra Modi for your foreign policy. ये जो सबकी सहमति से एक फॉरेन पॉलिसी हम आगे बढ़ा रहे हैं उसकी बात करते हैं, और हम एक देश के तौर पर एक जगह खड़े हैं कि फिलिस्तीन की संप्रभुता एक राष्ट्र के तौर पर एक सह अस्तित्व, शांतिपूर्ण अस्तित्व इजराइल की संप्रभुता के साथ होगी। हमास ने जो आतंकवादी हमला किया उसका हम लोग विरोध करते हैं, और फिलिस्तीन में जो भारत सरकार ने, narendra modi ने प्रधानमंत्री रहते हुए राहत भेजी, हम उसके साथ खड़े हैं। तो कौन कंफ्यूजन कर रहा है, कौन कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट दे रहा है? ये कांग्रेस पार्टी कर रही है, कांग्रेस पार्टी के छोटे बड़े नेता कर रहे हैं। और सीडब्ल्यूसी लेकर, सीडब्ल्यूसी के रेजोल्यूशन से लेकर ये कांग्रेस सोनिया गांधी के इस लेख तक, मुझे लगता है कि वो कंफ्यूजन बढ़ रहा है, घट नहीं रहा है।
तो ये केवल एक पॉलिटिकल मैसेज है अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को, आपका ये मानना है। विजय जी,
ये तो साफ ही है इसमें कि ये पॉलिटिकल मैसेज है, खासतौर से अपने इलेक्टोरेट को, अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी को। और मैं समझता हूँ आर्टिकल में कोई परेशानी नहीं है, लेकिन यही आर्टिकल वो चिट्ठी के तौर पर प्रधानमंत्री जी को भेज देती congress के नेता के तौर पर कि भाई हमारा मानना ये है, जो भी है वो सरकार के साथ हैं नहीं है, जो उनका मत है, तो सरकार के एक बार वो प्रधानमंत्री को भी यही भेजती है और फिर भले ही कहती कि भाई ये चिट्ठी मैंने प्रधानमंत्री जी को भेजी है, ये सार्वजनिक है। लेकिन क्या हुआ कि पिछले काफ़ी दिनों से congress की भूमिका को लेकर एक कन्फ्यूजन रहा, बहुत बार लगा कि हमास को लेकर वो सपोर्ट कर रहे हैं, भारत सरकार की नीति के खिलाफ है, तो उसमें बहुत सारी बातें उन्होंने साफ की हैं कि भारत सरकार की बड़ी जो भी नीतियाँ रही है अभी इस दौरान, उसमें से काफ़ी हद तक वो उसके साथ है। पहली बात, ऐसा नहीं है कि नहीं है, जैसे टू नेशन थ्योरी की भी बात की है, आ, हमले की भी बात की है, लेकिन उसमें एक बात जो उन्होंने बहुत बारीकी से की है, जैसे रेजोल्यूशन को, यूएन रेजोल्यूशन पर जो भारत का स्टैंड रहा है, उसके बाद उन्होंने ये साफ किया है कि जो congress सरकारों की नीति रही पैलेस्टीन को लेकर, उससे भारत सरकार का स्टैंड अलग है, वो यहाँ पर अपने आप को डिस्टेंस कर रही है,
नहीं, बट कैसे लगे?
क्योंकि जो कहा गया कि रेजोल्यूशन जो जिस पर भारत ने हिस्सा नहीं लिया उसको उन्होंने
सीज फायर सीज सीज फायर कराने के लिए जो यूएन में रेजोल्यूशन मूव हुआ था, भारत ने एब्सटेन किया।
हाँ एब्सटेन किया, तो वो उससे सहमत नहीं है ना, वो समझ रहे हैं कि भाई पैलेस्टीन के साथ खड़ा होना चाहिए था।
हाँ, उससे सहमत नहीं लिखा उन्होंने।
और ये जो नीति है ये नेहरू से लेकर मोदी से पहले तक की एक नीति है। मोदी सरकार के आने के बाद आपने israel और फिलिस्तीन दोनों के साथ बराबरी से एक रिश्ता रखने की कोशिश की। इस मुद्दे पर भी दोनों तरफ रहे, आप फिलिस्तीन में मदद भी भेज रहे हैं, israel पर जो आतंकवादी हमला हुआ उसकी निंदा भी कर रहे हैं, उन दोनों में से थोड़ा, क्योंकि उसी पर यदि वो चलते तो फिर वो उनका इलेक्टोरेट को वो मैसेज नहीं पहुंचता जो वो मैसेज पहुंचाना चाहती हैं, congress जो मैसेज पहुंचाना चाहती है। तो ये असली बात है, बाकी कोई बहुत बड़ा फर्क उसमें नहीं हो रहा। और मैं समझता हूँ कि लिखा आर्टिकल कोई बात नहीं है, लेकिन आर्टिकल की बजाय वो प्रधानमंत्री जी को चिट्ठी लिखती कि congress सरकार, congress का जो स्टैंड है वो ये स्टैंड है और भारत सरकार के इस बात से सहमत है नहीं सहमत है, कोई जरूरी नहीं होता ना।
देखिए, उसमें उन्होंने एक बात और लिखी है जो जिस पर हम लोग बात कर सकते हैं कि क्या उनका ये बात सोनिया जी को क्यों कहनी पड़ रही है। वो कह रही है प्रधानमंत्री ने जो अपना इनिशियल स्टेटमेंट दिया जिस जब आतंकी हमला हुआ था israel के ऊपर, पहले तो वो आतंकी, उन्होंने आतंकी शब्द इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने हमला शब्द इस्तेमाल किया।
जी।
उसमें उन्होंने फिलिस्तीनियों के अधिकारों की बात नहीं की और उन्होंने कहा कि हम खुल खुल खुलकर israel के साथ खड़े हैं। तो वो इस बात को अंडरलाइन करना चाहती है कि प्राइम मिनिस्टर ने पहले दिन ही कह दिया कि हम israel के साथ खड़े हैं, आपने फिलिस्तीनियों के अधिकारों की बात की।
जी, तो यही बात मैं कह रहा हूं ना आपको कि वो इस इस पर इससे थोड़ा सा अलग रखना चाहते हैं।
लेकिन लेकिन सर उस दिन तो हुआ ही ये था कि israel के ऊपर आतंकी हमला हुआ था। कोई भी प्रधानमंत्री किसी भी देश का, हमारे देश के प्रधानमंत्री ने स्टैंड लिया कि हम आतंक के खिलाफ israel के साथ खड़े हैं, तो उस दिन तो केवल आतंकी हमला ही हुआ था, पलट कर अभी israel ने भी कार्रवाई शुरू नहीं की थी। तो आप क्या कहते हैं उस वक्त?
मैं कह रहा हूं कि वो आप सही गलत पर बहस नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं कि भाई उनका स्टैंड इससे थोड़ा सा अलग है।
यही तो वो अपने आप को क्लियर करना चाहते हैं। आप इस बात पर बहस कर रहे हैं कि क्या करना चाहिए था कि क्या नहीं करना चाहिए था।
हम्म।
हो सकता है जो प्रधानमंत्री ने किया वो ठीक है हमारी राय में, लेकिन सोनिया जी को ये नहीं लग रहा, तो वो अपनी राय तो रख सकती हैं और वो यही राय रख रही हैं कि ये जो आपने किया इससे हम सहमत नहीं है।
ठीक।
लेकिन
और ये सहमत क्यों नहीं है, ये मैसेज वो अपने इलेक्टोरेट को दे रही है। इसका फलस्तीन और इजराइल दोनों से लेना देना नहीं है। हिंदुस्तान में
वो इलेक्टोरेट क्या है? क्या है वो इलेक्टोरेट जिसको ये संदेश देने की इतनी ज़रूरत पड़ रही है?
मुझे लगता है कि जो हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग अभी फ़लस्तीन को लेकर जिस तरह से सपोर्ट में सामने आए और उसके फिलिस्तीन के नहीं है, क्योंकि फिलिस्तीन के समर्थन की जब बात करते हैं तो ऐसा लगता है भारत सरकार उसके खिलाफ है, ऐसा नहीं है। लेकिन हमास के जो अटैक है और ये हमास के साथ जो एक हमदर्दी है, वो जो इलेक्टोरेट है वो उसको बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ खड़े हैं, ऐसा मुझे लगता है।
भारत सरकार भी खिलाफ नहीं है फिलिस्तीन के। भाई अब जब हमारे देश में हमास के हमास के नेता भारत में अगर अगर तकरीरें भी करने लगे हैं तो तो ये कहने में कोई गुरेज होना नहीं चाहिए कि भाई हाँ वो एक से एक सेगमेंट है जिसको हमास के साथ हमदर्दी है।
सोनिया जी ने क्या समझ रहे हैं ना,
जो हमास को आतंकी
लेकिन सोनिया जी के लिए, सोनिया जी
नहीं, लेकिन
मानना तो दूर छोड़िए
सोनिया जी के इस स्टैंड पर मुझे इसलिए हैरानी है क्योंकि हिंदुस्तान, फिर हम बार बार बात कर रहे हैं कि आतंकवाद का सबसे बड़ा पीड़ित देश है, और फिर गांधी परिवार जिसकी वो बार बार चर्चा करते हैं,
बिल्कुल असली
वो खुद
शहादत की, इंदिरा गांधी जी की और राजीव गांधी की, तो उनको तो आतंकवाद को लेकर सबसे कड़ा स्टैंड लेना चाहिए।
समीर जी।
मुझे लग रहा है कि सोनिया गांधी ने जो आज लेख लिखा है एक अखबार के अंदर, उसके अंदर उन्होंने सीधे सीधे बताने की कोशिश की है कि देश की केंद्र सरकार इसराइल के साथ खड़ी है और उन्होंने फिलिस्तीन का साथ नहीं दिया, ये उन, उनका मैसेज है उस लेख के माध्यम से। और मैं तो ये कहूँगा कि कांग्रेस वर्किंग कमेटी में जो प्रस्ताव पास हुआ था उसका उन्होंने एक विस्तार से लेख में लिखा है, उसको एक बड़े स्तर पर उन्होंने लिख के कहा है।
एक्सटेंशन है,
और लेकिन मुझे लगता है सोनिया गांधी को यह भी समझना है कि भारत सरकार तो फिलिस्तीन को राष्ट्र देश का दर्जा देने के लिए पहले भी करती है, केंद्र सरकार भी सहमत है। फिलिस्तीन को तो अभी मेडिसिन भेजी है, मानवीय सहायता भारत सरकार ने भेजी है। और उसके बाद जो हमला हुआ तो प्रधानमंत्री मोदी का बहुत स्पष्ट बयान आया था कि युद्ध किसी भी समस्या का विकल्प नहीं है, बातचीत होना चाहिए। तो भारतीय जनता पार्टी ने और केंद्र सरकार ने आतंकवादी घटना जो घटी थी हमास के द्वारा इसराइल के ऊपर, उसकी सीधे सीधे निंदा की थी, प्रधानमंत्री का टीटीसी के ऊपर था। मुझे ऐसा लगता है कि सोनिया गांधी हमास को लेकर बहुत स्पष्ट रुख देने से बचती रही और उन्होंने फिलिस्तीन की आड़ में हमास को थोड़ा डाइल्यूट करने की कोशिश की। मुझे लग रहा है वो बहुत स्पष्ट शब्दों में अपने लेख में हमास को कह सकते थे कि आतंकवादी संगठन है और इस तरह के उसकी हरकत को कोई भी देश और किसी भी तरह से स्वीकार नहीं किया जा सकता था, जिससे वो बची है,
नहीं जो तीसरी बार मैं शायद कह रहा हूँ उन्होंने आतंकी हमला शब्द इस्तेमाल नहीं किया
उससे वो बच
नहीं
इसराइल के ऊपर।
गई है, बची है उन्होंने।
नहीं नहीं।
जो बात विजय जी ने कही कि भारत सरकार ने भी कह दिया कि हम फिलिस्तीन इसराइल के बीच टू टू स्टेट रेजोल्यूशन के पक्ष में खड़े हैं, जो हमारा ऐतिहासिक प्रिंसिपल स्टैंड रहा है। तो अब ये दिक्कत थी कांग्रेस के सामने, हम अपने आप को कैसे अलग दिखाएँ इनसे?
कैसे अलग दिखा?
तो शायद उसको अंडर अंडरलाइन करने के लिए कि नहीं, हम ये ये इसराइल के साथ पहले दिन से खड़े हो गए हैं, हम फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं।
इसलिए शायद ये पूरी
नहीं,
बिल्कुल ठीक है।
प्रक्रिया की गई, कार्रवाई की गई।
मुझे लगता है देखिए ये थोड़ा सा ऐसा मसला है ना कि इस पर इत्मीनान से लोगों को सोचना चाहिए कि क्या भारत में अलग अलग नेता अलग अलग तरीके से दिखने की कोशिश कर सकते हैं। कोई कहेगा हम इजराइल के साथ हैं तो चलो एक वोट बैंक होगा, हिंदुओं का वोट बैंक उस, उसके हमारे साथ आएगा। चलो हम फिलिस्तीन की बात करते हैं तो मुसलमान वोट कुछ मिले। इस तरह से देश को देखा जा सकता है क्या, या देखा जाना चाहिए क्या? क्या प्रधानमंत्री narendra modi ने उस जो पहली उनकी प्रतिक्रिया थी उसमें आतंकवाद पर इजराइल, जो आतंकवाद पीड़ित इजराइल है, उसके अलावा कोई और बात कही थी उन्होंने? क्या उन्होंने इजराइल और पैलेस्टीनियन कॉन्फ्लिक्ट को लेकर यह कहा था कि नहीं हम आपके साथ हैं? नहीं कहा था। और उसके बाद जब उस जो हॉस्पिटल था उस पर जो हमले की खबर आई और बाद में तो यह तक हुआ कि वो हमला खुद ही उनकी गलती से हो गया। इस सब के बावजूद मैं कह रहा हूं कि भारत के राजनेता अंतरराष्ट्रीय मुद्दों पर हिंदू मुसलमान करना कब बंद करेंगे? यहूदियों और मुसलमानों के बीच के संघर्ष को आप यहां विद हमास, आप यहां रैली कराएं, आप हमास के आतंकवादी नेता को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बुलाएं, आप यहां पर अलग-अलग विश्वविद्यालयों में जहां बच्चे पढ़कर निकल रहे हैं, जहां उनको आगे जाकर कहना है कि हम देश का भविष्य हैं, और वहां पर जब विपक्षी पार्टी की सबसे बड़ी नेता लेख लिखकर कहती है कि प्रधानमंत्री इजराइल के साथ खड़े हैं, इसका मतलब वो अंडरलाइन करना चाहती हैं। प्रधानमंत्री ने यह नहीं कहा है कि कांग्रेस पार्टी ये कर रही है, लेकिन अब ये लड़ाई जहां पहुंच गई है वहां वाली लड़ाई कैसे खत्म होगी, क्या होगी मुझे नहीं पता। ये लड़ाई 2024 के चुनावों की है, बहुत टारगेटेड है, सीधा सीधा निशाना है। दुर्भाग्य बस इतना है कि राजनेताओं को तो वोट मिलेंगे चाहे जिसके मिल रहे हो, जनता विभाजित हो रही, इससे बचना चाहिए। ये हिंदू मुसलमान की लड़ाई नहीं है।
जब सीडब्ल्यूसी के रेजोल्यूशन में हमास का जिक्र नहीं था, इसराइल पर हुए आतंकी हमले का जिक्र नहीं था, तो बताया गया था कि बहुत सारे कांग्रेस के नेता भी नेता भी अनकंफर्टेबल थे कि भाई होना चाहिए था ऐसा, क्यों नहीं हुआ।
अनकंफर्टेबल थे इससे।
शशि थरूर के बारे में हमने बात की इसी प्रोग्राम में कि शशि थरूर ने जब हमास का जिक्र कर दिया तो उनके ऊपर लोग टूट पड़े थे।
पहले किया था तो उसको
अब आज लेकिन कांग्रेस पार्टी जिस ओर स्टैंड लेती हुई दिखाई दे रही है उसमें लाइंस बड़ी ब्लर होती दिखाई दे रही हैं। विजय जी,
वो बारीक लाइन के साथ चल रहे हैं। और आपने जैसे हमास का जिक्र किया कि सीडब्ल्यूसी के में नहीं था, पर सोनिया जी ने अपने हमास का जिक्र कर दिया, लेकिन वो टेरर अटैक के तौर पर नहीं किया।
आज उन्होंने हमास का नाम तो लिया किया।
और वो ब्लर लाइन इसलिए है कि वो फिर से वही बात हो रही है कि फिलिस्तीन और इसराइल पर तो भारत सरकार का रुख में कोई ऐसा बदलाव नहीं है जिसको लेकर वो विरोध कर रहे हो, ऐसा नहीं है। वो साढ़े चार हजार किलोमीटर जाने की बजाय यहाँ पर बैठकर जो यहाँ के लोग हैं उनको क्या मैसेज देना है, वो मैसेज देने की कोशिश इसमें की जा रही है। और उसमें कहा जा रहा है कि यदि इजराइल और फिलिस्तीन दोनों पर भारत सरकार का रुख हमारे सरकार के रुख, हमारे रुख के जैसा है, लेकिन फिर भी मोदी सरकार इजराइल के साथ खड़ी दिख रही है और हम फिलिस्तीन के साथ खड़े हुए हैं। और इसीलिए इस बात को आप फिर से मैं कह रहा हूं, ये जो रेजोल्यूशन वाली बात है ना, उसका जिक्र इसलिए किया गया है
जी,
जिस रेजोल्यूशन को भारत सरकार ने एब्सटेन किया यूएन में, तो उसका जिक्र इसलिए किया गया कि वो लाइन ऐसी है जहां सोनिया गांधी बताती हैं कि कांग्रेस मोदी सरकार के इस रुख से अलग है, और ये रुख ये बताता है कि जो मौजूदा सरकार है वो फिलिस्तीन के साथ खड़ी नहीं है।
यूएन में, नहीं तो फिर ये ये शुद्ध चुनावी शुद्ध चुनावी मैसेजिंग है, जैसे उन्होंने कहा कि पार्टी जीतेंगे 2024 के इलेक्शन के लिए हो रहा है सब।
ये उनका बिल्कुल चुनावी मैसेजिंग है, बिल्कुल चुनावी मैसेजिंग है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इसराइल और फिलिस्तीन का इससे झगड़ा मतलब नहीं है, क्योंकि इस लेख से वहां पर कोई मसला नहीं हल हो रहा। ये तो इलेक्टोरेट के लिए है, और
सुन
देखिए इस लेख को और थोड़ा सा ठीक से पढ़ेंगे तो एकदम साफ समझ में आ जाता है।
इलेक्टोरेट के लिए आप, आप।
यहाँ फिर से सोनिया जी कह रही हैं कि इजराइल की सरकार बहुत बड़ी भूल कर रही है कि हमास को फिलिस्तीन के लोगों के साथ समझ रही है, लेकिन अगर एक किसी हमले की वजह से पूरे के पूरे समाज को एक तरह किया जाए तो ये ठीक नहीं है। भाषा लगभग वही है, हर आतंकवादी हमले के बाद कही जाती है। नीचे कांग्रेस स्टैंड में वो कह रही है there can be no peace without justice, Israel's unremitting blockade for over a decade and half has reduced Gaza into an open air prison. ठीक वही बात है जो हमास कहता है, ठीक वही बात है कि इजराइल ने उसको बिल्कुल से जेल की तरह बंद कर दिया। सवाल उसका यह है, उसकी प्रतिक्रिया क्या होगी? आतंकवादी हमला होगा? और जब हम शांति की बात करते हैं, जब प्रियंका गांधी प्रियंका गांधी वाड्रा महात्मा गांधी की शांति की बात करती हैं, तो क्या उन्हें यह सब ध्यान में नहीं आता है? मुझे लगता है कि यह अच्छा नहीं है, आप अपने चुनावी हित के लिए इस तरह का विभाजन तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं, यह खतरनाक है।
और एक तुलना एक सॉवरेन कंट्री, इजराइल एक एक सॉवरेन कंट्री है, उसकी तुलना आप एक्शंस में एक आतंकी संगठन के साथ कर रहे हैं, इसको भी बार बार हमने इस पर भी ध्यान देना चाहिए।
मुझे
एक छोटा कमेंट समीर जी, फिर ब्रेक लेना पड़ेगा मुझे।
मुझे लग रहा है कि सोनिया गांधी ने इस पूरे लेख के अंदर अपने मतदाताओं को ध्यान में रखा और अपने मतदाताओं के साथ साथ अपने गठबंधन के जो सहयोगी, इंडिया गठबंधन के राजनीतिक दल के जो सहयोगी है, उनको भी ध्यान में रखते हुए हमास को एक आतंकवादी संगठन कहने से बची है सोनिया गांधी।
जी,
सोनिया गांधी जानती थी कि अगर वो हमास पर सीधा अटैक करेगी, उसको आतंकवादी संगठन कहेगी, तो भारत के अंदर उनका जो इंडिया गठबंधन बना है उसमें कांग्रेस को बहुत समस्या आएगी और उन्हीं का वोट बैंक भी उनसे दूर हो सकता है। इसको ध्यान में रखते हुए उन्होंने इस लेख को लिखा है।
वो आतंकी संगठन कह देती तो केरल में कार्रवाई की मांग करनी पड़ती।
बिल्कुल।